Welcome back to our channel MBA educator. इस चैनल पे मिलती है आपको MBA से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन क्वेरी के आंसर। तो चलिए, अब बहुत ही मैसेज आ रहे थे कि IIMP Indira institute of management जो pune में सिचुएशन सिचुएटेड है, उसका एक बार आप रिव्यू करके बता दो। तो मैं आपको बताता हूँ। IIMP इसका फ्लैगशिप कॉलेज है जो 1995 में बना था। ये wakad में सिचुएटेड है pune में। पहले आपको इसकी इमेजेस वगैरह बता देता हूँ। इसका मेन फ्लैग फ्लैगशिप जो कॉलेज है उसका नाम है tapasya. चलिए मैं आपको इसके अंदर जाके बताता हूँ क्या FEES है, क्या INTAKE है, क्या PLACEMENT रेशियो रहता है। सबसे पहले अपन बात करें तो PLACEMENT की बात करता हूँ मैं। PLACEMENT इसका हंड्रेड परसेंट बोलते हैं, बट एक बार अपन चेक कर लेते हैं कि इसमें करंट ईयर कोविड की वजह से क्या PLACEMENT रहा। इसमें अराउंड वन थर्टी स्टूडेंट्स का बता रहा है PLACEMENT हुआ। इसमें टू फिफ्टी का INTAKE है, टू फोर्टी का INTAKE है इसमें। मैं आपको दिखा देता हूँ टोटल कितने स्टूडेंट्स का इसमें PLACEMENT लगा। चलिए मैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें हंड्रेड स्टूडेंट्स की ये सीट है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, दो पेजेस है इसमें। देखिए वन थर्टी वन स्टूडेंट्स की यहाँ पे एंट्री अपडेटेड है, मीन्स वन थर्टी वन का ऑन कैंपस और ऑफ कैंपस यहाँ पे PLACEMENT लगा है। और मोस्ट ऑफ यहाँ पे मार्केटिंग के अंदर लगा है। <clears throat> indira कॉलेज मार्केटिंग के लिए ही जाना जाता है, या ये MBA ज़्यादा अच्छा है। ये कॉलेज पीजीडीएम भी करवाता है, पर MBA का इस कॉलेज की बहुत ही अच्छी वैल्यू है। और अगर आपको टॉप फिफ्टी MBA college देखनी है तो आई बटन में आपके लिंक आ रहा है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। और बहुत सारे लोग मेरे को कंपेयर वीडियो डालने के लिए बोल रहे हैं indira और पुम्बा की, वो भी बहुत जल्दी आएगी। इसमें एडमिशन मेरिट बेस पे होता है। इसमें पीजीडीएम, बीबीए सब दे रखा है। अगर आपको MBA में एडमिशन लेना है तो वो मेरिट बेसिस पे होता है। और उसमें आई इंस्टीट्यूट लेवल सीट्स भी है जो ट्वेंटी फोर, वो डोनेशन के बेस पे होता है। मैं चलिए आपको बता देता हूँ इसमें faculty वगैरह, करियर अपॉर्चुनिटी। जैसे आप करियर अपॉर्चुनिटी में जाएंगे, इसमें कंपनीज़ के बारे में दे रखा है, PLACEMENT वगैरह क्या है। और बाकी इसकी faculty के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जो इसके डायरेक्टर है पंडित माली सर, उनको ट्वेंटी फाइव फाइव ईयर्स का एक्सपीरियंस है और बीस साल से indira से ही जुड़े हैं वो। उसके बाद पल्लवी मैम है जो डेप्यूटी डायरेक्टर है। और ये आप पूरे टीचर्स की यहाँ पे लिस्ट देख सकते हैं, सारे काफ़ी वेल एक्सपीरियंस टीचर्स हैं, इसलिए इसका PLACEMENT बहुत ही अच्छा रहता है। और one of the best college in Pune है ये MBA के लिए। पुम्बा के बाद अगर कोई कॉलेज है इन टर्म्स ऑफ I O return on investment तो वो indira का ही नाम आता है। सिम्बोसिस है बट वो उसकी फ़ीस बहुत महंगी है, इसकी चार पाँच लाख के अंदर ही फ़ीस है। और मैं आपको इसके बारे में बताऊं, ये चाणक्य एजुकेशन सोसाइटी के अंडर में आती है और इसका जो मेन कैंपस है IIMP Shri Chanakya education society के नाम से आता है। इसका, इसमें एडमिशन महाराष्ट्र सीईटी के थ्रू ही होता है और PLACEMENT वगैरह सब अच्छे हैं। अगर आपको कोई भी और इन्फॉर्मेशन और कोई भी वीडियो अच्छी लगे और किसी के बारे में कुछ आपको, आपको डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और नेक्स्ट वीडियो किस बारे में बनाऊं मैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you, have a nice day.